Welcome friends, कैसे हैं आप सभी। PVR Study में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज सुबह आपकी मैथ की क्लास नहीं होगी, जिसके लिए माफ़ी चाहते हैं, अ, क्योंकि अभी हम गांव में हैं, कुछ प्रॉब्लम की वजह से नहीं जा सके। तो आज आप देखेंगे जीए यानी कि जनरल अवेयरनेस की क्लास, जो कि सभी के लिए महत्वपूर्ण होगी। ये GK और जीए की दृष्टि से, मतलब General Knowledge और जनरल अवेयरनेस। आपको बता दें कि आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में इससे संबंधित सवाल अवश्य आते हैं, चाहे आपकी एसएससी की परीक्षा हो, आरआरबी की हो, पुलिस की हो, एसआई की हो, हर एक परीक्षा में इसमें से सवाल आते हैं और इसे नज़रअंदाज करना कतई अच्छा नहीं है। भारतीय का संविधान यानी कि हर एक इंडियन का अपना अधिकार जो है वो संविधान में दर्ज है और ये किस किस भाग में है। देखिए, भारत का जो संविधान है कई भागों में बांटा गया है और किस भाग में क्या है ये ज़रूर पूछा जाता है। तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और बारह अनुसूचियों के साथ जो इसमें उल्लेख किया गया है, आइए आपको दिखाते हैं। आपकी परीक्षा में ऐसे पूछ लिया जाएगा कि संघ एवं उसका राज्य क्षेत्र का विस्तार ये भारत के संविधान के किस भाग में वर्णित किया गया है, तो आप बताएंगे भाग एक में। अगर अनु-, अनुच्छेद पूछेगा आर्टिकल, तो आर्टिकल वन टू फोर में। और इसके आगे अगर सिटीजनशिप की बात करें, नागरिकता, नागरिकता जो कि हर एक भारतीय का मौलिक अधिकार है, और नागरिकता यानी कि सिटीजनशिप के बारे में जो बात किया गया है वो भारत के संविधान के पार्ट टू में किया गया है, भाग दो में, जो कि आर्टिकल नंबर फाइव से इलेवन में वर्णित किया गया है। यानी कि भारतीय संविधान में नागरिकता संबंधित उल्लेख अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में किया गया है। उसके बाद आता है मौलिक अधिकार, जो कि हर एक भारतीय का अधिकार है, हर एक इंडियन का मौलिक अधिकार। आपसे अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि भारत के संविधान में मौलिक अधिकार का वर्णन संविधान के किस भाग में किया गया है, तो आप बताएंगे संविधान के भाग तीन में इसका वर्णन किया गया है मौलिक अधिकार का, फंडामेंटल राइट। और ये जो अनुच्छेद की अगर बात करेंगे तो अनुच्छेद बारह यानी कि आर्टिकल थर्टी फाइव से लेकर के, ओ सॉरी, आर्टिकल ट्वेल्व से लेकर आर्टिकल थर्टी फाइव तक नागरिकता से संबंधित प्रावधान और उनके बारे में अच्छे से वर्णन किया गया है। और सॉरी, नागरिकता तो पाँच से ग्यारह है, मतलब मौलिक अधिकार का। उसके आगे है नीति निदेशक तत्व। नीति निदेशक तत्व, इसके बारे में भारत के संविधान में जो वर्णन किया गया है वो भाग चार में किया गया है। भारत के संविधान के भाग चार में नीति निदेशक तत्वों का वर्णन किया गया है। ये अनुच्छेद यानी कि आर्टिकल पाँच से आ, आ, मतलब सॉरी छत्तीस से लेकर इक्यावन तक में किया गया है, यानी थर्टी सिक्स से फिफ्टी वन में। उसके बाद आता है भाग चार में का। भाग चार एक है, एक है भाग चार का। भाग चार में मूल कर्तव्यों को वर्णित किया गया है, जो कि अनुच्छेद इक्यावन का में है, फिफ्टी वन का में। भाग पाँच में है संघ। संघ के बारे में वर्णन किया गया है अनुच्छेद बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक।
और एक सौ बावन से लेकर दो सौ सैंतीस तक भारतीय राज्यों के बारे में वर्णन किया गया है। उनके राज्य, उनके दिशा निर्देश एवं उनसे संबंधित बहुत सारे महत्वपूर्ण तथ्य। याद रखना, ये बहुत ही महत्वपूर्ण मोटे मोटे टॉपिक हम आपको दिखा रहे हैं। और संघ एवं राज्य क्षेत्र से संबंधित जो भी वर्णन किया गया है वो भारत के संविधान में आर्टिकल 239 से 242 में किया गया है। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत के संविधान में संघ एवं राज्य क्षेत्र का वर्णन संविधान के किस भाग में किया गया है, ये जरूर आपसे पूछा जाएगा। तो आपको ऑप्शन मिलेगा उसमें भाग दो, भाग तीन, भाग आठ, भाग सात, भाग छः, तो आप भाग आठ लगाएंगे। अक्सर ये आपके एसएससी की परीक्षा में पूछा जाने वाला प्रश्न है कि जो भारत की पंचायतें हैं और नगर पालिकाएँ हैं उनका वर्णन भारत के संविधान के किस भाग में किया गया है, तो आप बताएंगे भाग नौ में किया गया है। किस में किया गया है? भाग नौ में। अगर अनुच्छेद पूछेगा तो दो सौ तिरालीस में। इसके आगे अगर चलें, अनुसूचित और जनजाति क्षेत्र, अनुसूचित और जनजाति क्षेत्र का जो वर्णन किया गया है वो भारत के संविधान के भाग दस में मिलता है। जैसे अगर आर्टिकल खोजेंगे तो आर्टिकल 244 में। इसके आगे नीचे देखिएगा, भागिएगा मत कहीं, बस देखते जाइएगा। संघ और राज्यों के बीच जो संबंध है, रिलेशन, वो वर्णन कहाँ किया गया है? आपसे पूछा जाएगा परीक्षा में कि भारत के संविधान में संघ एवं उसके राज्यों के बीच का जो संबंध है वो संविधान के किस भाग में दर्शाया गया है। उसमें ऑप्शन हो जाएगा भाग तीन, भाग पाँच, भाग सात, भाग ग्यारह, भाग नौ। तो आप बताएंगे भाग ग्यारह। वित्तीय संपत्ति संविदा और वाद, इसका जो विवेचन किया गया है वर्णन, वो भारत के संविधान के भाग बारह में किया गया है। व्यापार यानी कि बिजनेस, कमर्शियल जो भी मटेरियल है, सारे मुद्दों को भाग तेरह में, संविधान के भाग तेरह अनुच्छेद तीन सौ एक से तीन सौ तेईस तक रखा गया है। भाग चौदह में संघ एवं राज्यों के अधीन जो सेवाएं आती हैं उनका वर्णन किया गया है तीन सौ आठ से लेकर तीन सौ तेईस अनुच्छेद में। और इतना ही नहीं, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि निर्वाचन आयोग जो कि भारत का एक विशेष स्तंभ होता है, यानी कि निर्वाचन आयोग ही सब कुछ तय करता है कि कौन बनेगा राजा, कौन बनेगा चपरासी। भारत में एक निर्वाचन आयोग होगा, इसका वर्णन भारत के संविधान के भाग पंद्रह और अनुच्छेद तीन सौ चौबीस से लेकर तीन सौ उनतीस तक किया गया है। कुछ वर्गों के संबंध में विशेष उपबंध है, यानी कि जो कुछ छूट वगैरह मिली है उसकी कवायद जो किया गया है वो अनुच्छेद तीन सौ तीस से तीन सौ बयालीस में किया गया है। इसके अलावा अगर आगे नीचे बात करें राजभाषा, जैसे भारत की जो है मातृभाषा हिंदी होगी और भारत के जो अन्य राज्य हैं उनकी अपनी अपनी कुछ राज्यों की भाषाएं हैं, तो इसका जो भी वर्णन है वो भाग सत्रह में किया गया है। आपात का उपबंध है, यानी कि भारत में कुछ स्थिति खराब होने पर जो राष्ट्रपति जी हैं वो आपातकाल लगा सकते हैं, इसका जो वर्णन है अनुच्छेद तीन सौ बावन से तीन सौ साठ में किया गया है, जो कि विश्व युद्ध, गृह युद्ध और इसके अलावा सूखा, अत्यधिक सूखा, अत्यधिक बाढ़ या फिर अन्य बहुत बड़ा प्राकृतिक आपदा या फिर कुछ अन्य जो है ऐसा कोई मामला आ जाता है तो भारत में जो है राष्ट्रपति शासन हो जाएगा पूरे देश में, जिसे आपातकाल घोषित कर दिया जाता है। प्रकीर्ण, प्रकीर्ण के बारे में जो भी वर्णन किया गया है वो अनुच्छेद तीन सौ इकसठ से तीन सौ सड़सठ में किया गया है और आपको बता दें ये संविधान के भाग उन्नीस में किया गया है। यूपीएससी, यूपीएससी से लेकर एसएससी की परीक्षाओं में कई बार पूछा गया है, अनेकों बार पूछा जाने वाला प्रश्न है कि संविधान संशोधन भारत के संविधान के किस भाग में वर्णन किया गया है कि भारत के संविधान में संशोधन हो सकता है। इसका भी प्रावधान किया गया है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में अगर आपसे पूछा जाए तो, और अगर पूछा जाए भाग में तो भाग बीस में। आपसे ऑप्शन में पूछ लिया जाएगा कि भारत के संविधान का संशोधन किया जाएगा और कैसे कैसे क्या होगा, संशोधन से संबंधित सारे जो प्रक्रियाएं हैं वो संविधान के किस भाग में बताई गई हैं, तो वो भाग बीस है। अस्थायी, संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध जो है वो भाग इक्कीस में तीन सौ उनहत्तर से तीन सौ बानवे में किया गया है। संक्षिप्त नाम प्राप्तिकृत पाठ निरसन यह अनुच्छेद तीन सौ तिरानवे से लेकर तीन सौ पंचानवे में किया गया है। तो मित्रों इस तरह से जो भी आपने देखा ये बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा है, इसे याद रखना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसी के बाद अभी आपको एक वीडियो हम और देंगे जस्ट इसी के बाद, उसको भी ज़रूर देखना, कहीं मत जाना। देखिए सुबह पाँच बजे से आपकी डेली Zero level लाइव होती है, जो आप ये GK जीएस देख रहे हैं ना, इसकी क्लास आपकी अलग होती है, जो कि आपको संभवतः छः बजे से या सात बजे से मिलेगी। अभी कुछ डिसाइड विशेष नहीं किया गया है, लेकिन डिस्क्रिप्शन आप वीडियो का देखते रहिए, वहाँ से आपको अपडेट कर दिया जाएगा। ठीक है, वीडियो का डिस्क्रिप्शन आप देखते रहिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आपको सारी अपडेट मिल जाएगी, जिसमें आप general knowledge, current affair, GK GS और अन्य महत्वपूर्ण क्लास को देख पाएंगे। सारा जानकारी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। किसी प्रकार की सहायता के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करें और देखते रहें आपका अपना PVR Study. बहुत बहुत शुक्रिया, thank you.